उन दिनों ऐसा था कि अगर आप कॉलेज नहीं जाते तो आप खत्न तो मैंने एक काम किया जिसकी वज़े से सभी को लगा कि मैं सभी का दुश्वन बन गया फिर मैंने सभी शिक्षकों के साथ एक समझाता किया देखिए हर किसी को हर बात के लिए मनाया नहीं जा सकता ठीक है कुछ चीजें बस कर दी जाती है तो मैं आपको एक उधारन देता हूँ जब मैंने बारवी कक्षा पास की उन दिनों उसे पी उसी कहते थे उसके बाद मैंने फैसला लिया कि मैं खुद को शिक्षित करूँगा मैं कॉलेज नहीं जाना चाहता था ये परिवार ऐसा है जिसमें सभी पढ़े लिखे हैं कॉलेज नहीं जाना पाप की तरह है कम से कम आज कल थोड़ा लचीला पढ़ है उन दिनों अगर आप कॉलेज नहीं जाते तो आप खत्न क्योंकि आज अगर आप कॉलेज नहीं जाते तो आप शायद अपनी जीवन शेली खो सकते हैं लेकिन आप अपना जीवन नहीं खोएंगे वो ऐसी पीड़ी थी जिसमें अगर आप कॉलेज नहीं जाते तो आप अपना जीवन खो देंगे, आप सड़क पर आ जाएंगे, बिलकुल ऐसा था तो वो बुरी तरह से डर गए मेरे पिता एक डॉक्टर थे, उन्हें ये बहुत ज्यादा अजीब लगा वो पढ़ाई में बहुत रुची लेते थे, पूरे जीवन हमेशा वो हर चीज जो वो करते थे, उसमें पहले दूसरे तीसरे नंबर पर आते थे तो उन्हें विश्वास नहीं हुआ कि मैं खुद को शिक्षित करना चाहता हूँ तो मैंने एक काम किया, जिसकी वज़े से अचवी को लगा कि मैं सभी का दुश्मन बन गया हूँ और वो मुझसे ठीक से बात भी नहीं कर रहे थे मैंने एक काम किया मैं बताता हूँ आपको मैं बहुत ज्यादा खाना खाता था मैं दस गुना खाता था मैं आज के मुकाबले कम से कम दस गुना ज्यादा खाता था लेकिन मेरा वजन कभी नहीं बढ़ा क्यूंकि मैं इतना ज्यादा शारीरिक काम करता था मैं नारियल के पेड़ों पर दोड़ते हुए चड़ जाता था मेरी बनावट वैसी थी मैं हर दिन 50 से 60 किलोमीटर साइकल चलाता था कावेरी में तैरता था और वापस आ जाता था तब उतना खाता था फिर मैंने मैसूर यूनिवरस्टी की लाइबरिरी में जाने का फैसला किया हर दिन वो 9 बजे खोलते थे मैं जाता था रात में 8 बजे वो बंद करते थे तब तक मैं वहां बैठा रहता था और वहां मैंने हर तरह की चीजे पढ़ी होमर से लेकर लोकप्रिय मेकैनिक्स और नाशनल जोग्राफिक से लेकर सहित्य तक भोगोल ये और वो सब कुछ जो भी मुझे मिला एक साल तक हर दिन मैंने इस थरह पढ़ा बस हर तरह की चीजें लेकिन मेरे लिए सबसे महत्वपूर्ण चीज ये थी कि हालांकि मैं इतना ज्यादा खाता था इस पूरे साल में मैंने पूरे दिन कुछ नहीं खाया सुबह नाश्ते में जितना हो सकता था खा लेता था फिर वहां जाकर पूरा दिन बिना खाय बैटता था जो मेरे लिए बहुत बड़ी उपलब्धी थी क्यूंकि बिना खाय मैं बैट पाया इससे मेरे जीवन को देखने के तरीके में विस्तार आया लेकिन फिर परिवार का ड्रामा शुरू हो गया मेरी मा रोने लगी अगले शैक्षिक वर्ष में कॉलेज जाओ फिर मैंने कहा अगर मैं कॉलेज जाओंगा तो साहित्य पढ़ने के लिए जाओंगा मेरे पिता ने कहा तुम कवितायं पढ़कर क्या करोगे तुम्हें डॉक्टर बनना चाहिए उन्होंने मेरे लिए military medical college में seat भी देख रखी थी मैंने मना कर दिया फिर वो बोले ठीक है कम से कम engineering तो कर लो फिर मैंने कहा देखिए अगर मैं कहूं डॉक्टर नहीं बनना चाहता आप कहें कि जानवरों के डॉक्टर बनो हायरुवेदिक डॉक्टर बनो कम से कम भूतों के डॉक्टर बनो तो मैं उस बारे में सोचूंगा मैं कह रहा हूं डॉक्टर नहीं बनना आप कह रहे हैं engineer बनो मैं नहीं सुनने वाला आपकी समस्या समाज है, आपकी समस्या मैं नहीं हूँ तो मैं बस साहित्य पढ़ने गया और इन तीन सालों के दोरान शुरुवाती दिनों में सभी शिक्षकों के पास पहले से तयार नोट्स होते थे उन्हें वो पढ़ते थे और सभी लिखते थे उन दिनों फाउंटन पैन होते थे जिनकी करकर की आवाज आती थी चिन से मैं परिशान हो जाता था मैंने कहा मैं ये करकर नहीं सुनना चाहता मैंने उन्हें एक सुझाव दिया अगर आप हमें वो नोट्स दे दें जो आपके पास हैं तो हम उने फोटो कॉपी करवा कर आपको वापस दे देंगे हमें आने की जरूत नहीं है आपको भी आने की जरूत नहीं फिर अगर मैं वहां होता था तो मैं 100 सवाल पूछता था जो उन्हें पसंद नहीं था फिर मैंने सभी शिक्षकों के साथ समझाता किया कि वो मेरी हाजरी लगा दे मुझे बस उसी चीज की परवा थी तो मैं महीने में एक बार जाता था बस ये देखने के लिए कि वो अपना वादा निभा रहे हैं तो मैंने मैसूर शहर की भुगोल की ऐसी खोज की गाउं की हर पक डंडी, हर परवत, हर पक्षी का घोंसला जो भी वहाँ था, हर चीज पर मैंने ध्यान दिया बस बिना किसी लक्ष के गूमते हुए लेकिन आज, जैसे जब मैं नदी अभ्यान के बोर्ट से मिलने गया जहां सभी प्रमुख विशेशक्य हैं तो कुछ प्रशन उठे और मैं उन्हें ऐसे ही समझा रहा था तो वो बोले, सद्गुरु आपको ये सब कैसे पता है मैंने कहा, जो तब बिना किसी लक्ष के गूमना था जिसमें मैंने हर चीज पर पूरा ध्यान दिया एक कीडे, पतंगे और हर एक चीज पर मैंने ध्यान दिया वो अब जबरदस्त ग्यान बन गया है मेरा इरादा कभी कुछ सीखने का नहीं था मैंने बस इसी लिए ध्यान दिया क्योंकि ये जीवन है और बस यही करना होता है हम यहां जीने आए हैं और कोई भी उदेशे नहीं है जो लोग स्वर्ग जाना चाहते हैं वो आज ही जा सकते हैं वो इसे टाल क्यों रहें अगर वो इतनी शांदार जगह है तो मुझे टालने की वज़े समझ नहीं आती हैं कि नहीं ये युवाओं के लिए बहुत जरूरी है अगर कोई भी कहता है कि इस पृत्वी से बहतर कोई जगह है तो ये एक गुना है इसी वज़े से हमने यहां पर कई चीजों का विनाश कर दिया है झालने कि वज़े से बहुत जरूरी है